Hello guys, welcome all of you. जैसे कि आप लोग जानते हैं, इस क्लास में हम लोग gk/gs का प्रैक्टिस करते हैं जो एग्जाम में बार-बार पूछा जाता है। तो पहला क्वेश्चन है, सूरज के प्रकाश से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो सूरज के प्रकाश से विटामिन डी प्राप्त होता है और शरीर की स्किन द्वारा अब्जॉर्ब कर लिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, सभी दूरी पर वस्तुओं को देखने के लिए आँख की क्षमता को क्या कहा जाता है? तो सभी दूरी पर जो वस्तु होती है उसको देखने के लिए आँख की क्षमता को अकोमोडेशन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, रेडियो तरंग संचरण के लिए प्रयुक्त वायुमंडल की परत कौन सी होती है? तो रेडियो तरंग संरचन के लिए संचरण के लिए प्रयुक्त वायुमंडल जो होती है सो आयन मंडल होती है, आयनोस्फीयर होती है। अगला क्वेश्चन है, किसी पदार्थ के विलयन को गर्म करने से उसकी विलेयता पर निम्नलिखित में से क्या प्रभाव पड़ता है? तो किसी पदार्थ के विलयन को जब लोग हम लोग गर्म करते हैं तो उसकी विलेयता पर प्रभाव जो होती है सो बढ़ती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वायु घटक जलने में सहायक होता है? तो वायु घटक जलने में जो सहायक होती है सो ऑक्सीजन होती है। तो ऑक्सीजन का प्रयोग कहाँ होता है? तो आग जलाने में ऑक्सीजन का प्रयोग होता है। लेकिन पूछा, क्वेश्चन पूछा जाता है कि आग बुझाने में किसका प्रयोग किया जाता है? तो आग बुझाने में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है, सी ओ टू का प्रयोग किया जाता है आग बुझाने में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तापमान का मात्रक नहीं है? तो तापमान का मात्रक जो है सो पास्कल नहीं है। आप देखते हैं कि पास्कल जैसे क्यों नहीं, क्योंकि जब हम नापते हैं बॉडी का टेम्परेचर, तो बॉडी का टेम्परेचर नापते हैं तो केल्विन में 310 केल्विन होता है, फ़ारेनहाइट में बोलते हैं तो अंठानवे पॉइंट छः फ़ारेनहाइट होता है, और सेल्सियस में पूछते हैं तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। तो सब हम तापमान को किसमें माप लेते हैं? फ़ारेनहाइट में, केल्विन में, केल्विन में और सेल्सियस में, लेकिन पास्कल में नहीं मापते हैं। इसलिए आंसर जो होगी सो ऑप्शन नंबर बी होगी। अगला क्वेश्चन है, निम्न धातुओं में से कौन सी कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में होती है? तो मरकरी जो धातु होती है सो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है और इसको, अ, डिनोट करते हैं एच जी से। इसको किससे डिनोट करते हैं? एच जी से। एच जी को क्या बोलते हैं? पारा, और इसी को क्या बोलते हैं? मरकरी।
अगला क्वेश्चन है, तांबे का परमाणु क्रमांक क्या होता है? तो कॉपर का जो एटॉमिक नंबर होता है सो ट्वेंटी नाइन होता है। अगला क्वेश्चन है, विटामिन बी का कॉम्प्लेक्स में कितने विटामिन होते हैं? तो जब कम जब कॉम्प्लेक्स की बात करें तो आठ होती है, विटामिन बी का आठ कॉम्प्लेक्स होती है। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा की खुदाई किसके द्वारा किया गया था? तो हड़प्पा की खुदाई जो है दयाराम साहनी द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी के लोगों का सबसे महत्व महत्वपूर्ण वृक्ष कौन सा था? तो सिंधु घाटी के लोगों का सबसे महत्वपूर्ण वृक्ष जो था सो पीपल था। और पीपल क्या होती है? सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन देती है। सब क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन कौन देती है? तो सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन जो होती है सो पीपल देती है। अगला क्वेश्चन है, गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था? तो गुलाम वंश का जो अंतिम शासक जो था सो शमसुद्दीन कैमूर था। कौन था? शमसुद्दीन शमसुद्दीन कैमूर था। और गुलाम वंश की स्थापना पूछे तो गुलाम वंश की स्थापना जो हुई थी सो बारह सौ छः में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, पाटलिपुत्र को पटना के नाम से पुनः स्थापित किसने किया था? तो पाटलिपुत्र का नाम बदलकर पटना के नाम से जो रखा था सो कौन रखा था? तो शेरशाह सूरी ने रखा था। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी ने सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ किया था? तो गांधी जी ने सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग जो किया था सो दक्षिण अफ्रीका में किया था। दक्षिण अफ्रीका में किया था। और दक्षिण अफ्रीका गांधी जी कब गए थे? तो अठारह सौ तिरानवे में गए थे। और यहीं जो से रंग भेद भी समाप्त किया, रंग भेद रंग भेद जो होती है सो वहीं समाप्त किया था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार क्या है? तो भारतीय अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार जो है सो कृषि है। अगला क्वेश्चन है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश के संविधान से लिया गया है? तो संविधान संशोधन की प्रक्रिया जो है सो दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। अगला क्वेश्चन है, दल बदल निरोध उपबंध किसमें वर्णित है? तो दल बदल निरोधक उपबंध जो है सो दसवीं दसवीं अनुसूची में वर्णित है। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा के संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के संचालन समिति के अध्यक्ष जो है सो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। लेकिन पूछा जाता है क्वेश्चन कि जेबी कृपलानी कौन थे? तो ये झंडा समिति के अध्यक्ष थे। कौन थे ये? झंडा समिति के अध्यक्ष, झंडा समिति।
अगला क्वेश्चन है, एशिया महाद्वीप में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा देश कौन सी है? तो एशिया महाद्वीप में क्षेत्रफल के दृष्टि से सबसे छोटा देश मालदीव है। क्या है? मालदीव है। और बड़ा पूछेगा तो बड़ा जो है सो चीन है। अगला क्वेश्चन है, अंध महाद्वीप किसे कहा जाता है? तो अंध महाद्वीप जो है सो अफ्रीका महाद्वीप को कहा जाता है। जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व कितना है? तो जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व जो है सो तीन सौ बिरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किमी है। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन है? तो वो मिजोरम है। मिजोरम में सरचिप पड़ता है, वही साक्षरता वाला जिला है 2011 जनगणना के अनुसार। अगला क्वेश्चन है, वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो वन अनुसंधान संस्थान जो है सो देहरादून में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो भारत और पाकिस्तान का राष्ट्रीय खेल जो है सो हॉकी है। अगला क्वेश्चन है, घुड़सवारी का खेल परिसर क्या कहलाती है? तो घुड़सवारी का खेल परिसर जो है सो एरिना कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, दुर्गा पूजा किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? तो दुर्गा पूजा जो है सो पश्चिम राज्य का, सॉरी, पश्चिम बंगाल का प्रमुख त्यौहार है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2023 में अंतर्राष्ट्रीय जूरी पैनल का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो जूरी पैनल का अध्यक्ष जो है सो शेखर कपूर को चुना गया है। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जूरी पैनल का अध्यक्ष किसे चुना गया है 2023 में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का? तो शेखर कपूर को चुना गया है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2023 के लिए ब्रिटिश अकादमी पुस्तक पुरस्कार से हाल ही में किसे सम्मानित किया गया है? तो 2023 में जो है ब्रिटिश अकादमी पुस्तक पुरस्कार से हाल ही में नंदिनी दास को सम्मानित किया गया है।
अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस जो है सो दो दिसंबर को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, जल शक्ति मंत्रालय द्वारा कहाँ जल इतिहास उत्सव का आयोजन किया गया है? तो जल शक्ति जो होती है, जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जल इतिहास उत्सव का आयोजन दिल्ली में किया गया है। तो गाइज आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें ताकि अगला वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी पा सकें।